को सीधा ग्राफिक्स के जरिए दिखाते हैं Parkash Singh Badal साहब का जो राजनीतिक करियर रहा, किस तरीके से वो आगे बढ़े और किन संघर्षों का भी उनको सामना करना पड़ा। तो ग्राफिक्स आपकी टीवी स्क्रीन पर। साल 1947 में राजनीति में वो आए, सक्रिय हुए, यहीं से शुरुआत होती है सरपंच का। उन्होंने पहला चुनाव लड़ा और जीत हासिल की। तो राजनीतिक सफर हम आपको बता रहे हैं ग्राफिक्स के जरिए। फिर सबसे कम उम्र के वो सरपंच चुने गए। फिर बात थोड़ा सा राजनीतिक सफर की ओर आगे बढ़ती है। बात 1957 की है, जब पहला विधानसभा चुनाव उन्होंने लड़ा और जीत हासिल की। 1969 की बात करें तो दोबारा विधानसभा चुनाव जीते और ठीक इसी तरीके से राजनीतिक करियर आगे बढ़ता रहा। 1969 से 1970 तक कई विभागों के मंत्री रहे, यहां तक कि उनको केंद्र में भी मंत्री रहने का मौका मिला। चलिए, हमारे संवाददाता नितिन धीमान हमारे साथ जुड़ गए हैं। नितिन धीमान, क्या तस्वीर आप देख पा रहे हैं, क्या अपडेट?
हाँ बिल्कुल, उनका जो अंतिम दर्शनों को लेकर के काफिला जो है वो Chandigarh से सेक्टर 28 पार्टी ऑफिस से रवाना हो चुका है और शाम तक बठिंडा उनका जो पुश्तैनी गांव है लंबी में बादल गांव, वहां पर पहुंचेगा और कल पूरा दिन दर्शनों के लिए रखा जाएगा। 1 बजे करीब अंतिम संस्कार किया जाएगा। और अभी यहाँ से काफिला रवाना हुआ है और यहाँ से पहले जीरकपुर में कुछ लोग जुटेंगे जो कि अंतिम दर्शन करेंगे, फिर उसके बाद पटियाला में, फिर संगरूर में, इस तरीके से रामपुरा फूल में कई जगह जो है इस तरीके की चीज़ें होंगी। तो कहीं ना कहीं हमने जो तस्वीरें देखी कि अंतिम दर्शनों के लिए जो भीड़ थी वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर उमड़ी थी और तमाम जो लीडरशिप थी वो तो मौजूद ही थी और तमाम नेता यहाँ पर पहुँचे थे। ओम प्रकाश चौटाला भी यहाँ पहुँचे थे। उनसे हमारी जब बात हुई तो उनका कहना था कि उनके लिए पर्सनल ये बहुत बड़ा लॉस है, क्योंकि राजनीतिक संबंध ही नहीं, उनके साथ हमारे पारिवारिक संबंध हैं और ऐसे में एक बहुत बड़ा एक वाइड कह सकते हैं गैप राजनीति के लिए है, क्योंकि Punjab, हरियाणा, हिमाचल जब इकट्ठा होता था, फिर उसके बाद कई, क्योंकि उन्होंने इस पूरे मामले में बात करें तो कई चीज़ों पर उन्होंने आंदोलनों में शामिल हुए, चाहे पंजाबी सूबे को लेकर को हो या अन्य हो, तमाम आंदोलनों में शामिल हुए और कई बार जेल भी गए। यहाँ तक कि उनकी बेटी का जब विवाह होना था तो उनको जेल जाना पड़ा, तब चौधरी देवीलाल ने, ताऊ देवीलाल ने उनकी बेटी का कह सकते हैं कन्यादान किया था। तो ऐसे तमाम किस्से हैं जो कि, और कई चीज़ें हैं जो कि इम्प्लीमेंट हरियाणा से Punjab में और Punjab से हरियाणा में हुई थी। उनको सबसे ज़्यादा श्रेय अगर बात करें तो कई स्कीम लॉन्च करने का, जिस तरीके से Punjab में आटा दाल स्कीम लॉन्च हुई थी गरीबों के लिए, पहले ऐसा नहीं था। और उसके बाद फिर एक कह सकते हैं कि किसानों को फ्री बिजली जो देने वाला सूबा पहला सूबा बना था Punjab, तो वो भी एक अपने आप में एक पहला उपराला किया गया था। और तो ऐसी तमाम चीज़ें थी। और Punjab में उग्रवाद का दौर भी आया, 1984 भी हुआ, तमाम चीज़ें हुई।
बिल्कुल
और उससे पहले एक कह सकते हैं कि धर्म युद्ध की एक लहर चली थी, उसमें भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया था अकाली दल ने। और क्योंकि कह सकते हैं कि वो पंथ की राजनीति करती है अकाली दल, धर्म की राजनीति करती है, सिक्खी की राजनीति करती है, फिर भी उन्होंने तो ये देख सकते हैं जिस तरह काफिला कई जा रहे हैं।
बिल्कुल, तो आपको हम लाइव तस्वीर दिखा रहे हैं। नितिन धीमान हमारे संवाददाता उस काफिले को फॉलो कर रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं, क्योंकि बीच में कई रूट तय किए गए थे और उसी रूट पर यह काफिला आगे बढ़ता हुआ तमाम समर्थकों का ये जो हुजूम है वो उमड़ा हुआ है और हमारे संवाददाता नितिन धीमान उस काफिले को फॉलो कर रहे हैं। और अब से कुछ देर पहले हमने देखा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी Parkash Singh Badal साहब को श्रद्धांजलि दी और तमाम जो अलग अलग प्रदेशों के राजनीतिज्ञ हैं वो भी लगातार पहुंचे। तो हम आपको दिखा रहे हैं तस्वीरें, हमारे संवाददाता नितिन धीमान उस अंतिम यात्रा को फॉलो कर रहे हैं, कवर कर रहे हैं। तस्वीर लगातार हम आपको दिखा रहे हैं। और इससे पहले हमने आपको तस्वीर दिखाई थी किस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Chandigarh के शिरोमणि अकाली दल के कार्यालय पहुंचे, दफ्तर पहुंचे, वहां पर उन्होंने श्रद्धांजलि दी। तो इस बात से उनके सियासी कद का, उनके सियासी रुतबे का अंदाजा लगाया जा सकता है। हमारे संवाददाता नितिन धीमान का हम रुख कर लेते हैं, जो लगातार Parkash Singh Badal साहब की अंतिम यात्रा को कवर कर रहे हैं, फॉलो कर रहे हैं। नितिन, क्या आप तस्वीर देख पा रहे हैं, अपडेट क्या है?
पहुंच रहे हैं, तो इस वजह से पूरा हम देख सकते हैं कि पूरा इस वक्त Chandigarh जो है जाम हो चुका है। और आगे क्योंकि यहाँ से जीरकपुर होते हुए काफिला जो है आगे जाएगा और तमाम अकाली नेता उनके साथ साथ जा रहे हैं और तमाम जितने उनके समर्थक हैं वो भी यहाँ पर पहुंच रहे हैं कि सभी अंतिम दर्शनों के लिए, क्योंकि एक शख्सियत उनकी इस तरीके की थी कि जो किसी का भी मन मोह लेती थी और कोई अजात शत्रु जिनको कहा जा सके वैसे थे, क्योंकि किसी भी नेता के लिए कोई इस तरीके के शब्द उनके मुंह से हमने आज तक नहीं सुने और मीठा ही हमेशा बोलते रहे। और Punjab के लिए, खास करके Punjab के हितों के लिए, भले ही एसवाईएल का मुद्दा हो या पंजाबी सूबे की स्वायत्तता का सवाल हो, वो हमेशा लड़ते रहे हैं। तो एसवाईएल के लिए भले ही उनके रिश्ते इनेलो के साथ बहुत अच्छे थे, उन गठबंधन भी था, लेकिन एसवाईएल का जब मुद्दा आया तो हरियाणा से उनका पूरा अलग था, रुख अलग रहा है। इस तरीके से Punjab को लेकर के जिस तरीके से उनको केंद्र में एक बार भेजा गया था, केंद्रीय मंत्री बनाया गया था, पंचायती राज और पशुपालन मंत्री थे, तो वहां पर भी उन्होंने फिर वो छोड़ दिया, क्योंकि बाद में फिर कभी केंद्र का रुख नहीं किया, क्योंकि वो Punjab की राजनीति करना चाहते थे। तो ऐसे ही कई चीजें हैं जो कि उनकी जिंदगी से जुड़ी हुई हैं, जो उनका Punjab के प्रति प्रेम को दर्शाती हैं।
बिल्कुल नितिन कई पॉइंट्स हैं जो यहाँ पर आज न केवल जो प्रादेशिक स्तर के नेता होते हैं वो याद कर रहे हैं कि वो किस तरीके से क्षत्रपों की राजनीति को आगे बढ़ावा देने की बात करते थे, और दूसरा पॉइंट यहाँ पर ये कि वो संघीय ढांचे को मजबूत करने की बात किया करते थे कि फेडरल स्ट्रक्चर हमारे देश में मजबूत होना चाहिए, जो हमारी स्टेट गवर्नमेंट है उसका रिश्ता सेंट्रल के साथ कैसा होना चाहिए, कैसा नहीं होना चाहिए। एक बहुत अच्छे वातावरण में कई क्षत्रप नेताओं के साथ वो इस तरीके की वार्तालाप भी किया करते थे, बातचीत किया करते थे।
देखिए, क्षेत्रीय दलों को जो कह सकते हैं कि पहले से ही ताकत मिले, वो Parkash Singh Badal ने ही ये बात कही थी और अंत तक क्षेत्रीय दलों की राजनीति करते रहे। हालांकि एक इसमें अपवाद ये था कि जब देवेगौड़ा की सरकार बनी थी, तमाम क्षेत्रीय दल इकट्ठे हो गए थे, तब वो भाजपा के साथ आए थे। तो भाजपा के साथ उनका काफ़ी गठबंधन था, प्यार था। हालांकि 2020 में किसान आंदोलन के वक्त वो उस रिश्ते में खटास जरूर आई, लेकिन आज भी हमने देखा कि खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वहां पहुंचे और भले ही गठबंधन टूट चुका है, और उसके बाद विजय रूपाणी समेत तमाम, मनोहर लाल समेत तमाम जो बीजेपी के आला नेता है वो वहां पहुंचे थे। तो ऐसे में कहीं ना कहीं कहा जा सकता है कि भले ही राजनीतिक तौर पर वो पार्टियां अलग हुई थी, लेकिन वैसे वो पार्टियां तमाम उनके व्यक्तित्व तौर पर उनसे तमाम पार्टियां जो है जुड़ी हुई थी और वो दिखा भी कहीं ना कहीं।
जी
और क्षेत्रीय दलों को इकट्ठा करने की कवायद हो या जिस तरह ओम प्रकाश चौटाला से हमारी बात हुई तो उन्होंने भी कहा कि क्षेत्रों को इकट्ठा करने की उनकी कवायद थी और हालांकि वो मुहिम जारी रहेगी और आगे भी क्षेत्रीय दलों को मजबूती मिले वो ऐसा चाहते हैं। जी।
बिल्कुल नितिन, आप नजर बनाए रखिए, हम आपसे अपडेट लेते रहेंगे।
Punjab और पंजाबियत की बात करने वाले, Punjab की राजनीति के पुरोधा, Punjab की राजनीति के सूत्रधार, Punjab की राजनीति के पितामह कहे जाने वाले Parkash Singh Badal साहब अब अपनी अंतिम यात्रा पर निकल पड़े हैं। हमारे संवाददाता नितिन धीमान इस अंतिम यात्रा को लगातार फॉलो कर रहे हैं, कवर कर रहे हैं और किस तरीके से उनका ये जो काफिला है, जो अंतिम यात्रा है, अपने अंतिम सफर पर निकल पड़ी है, आगे बढ़ पड़ी है। और यहाँ पर आप ये चीज़ ज़रूर नोटिस कीजिए, ये चीज़ ज़रूर ऑब्जर्व कीजिए, जहाँ से और जिस पिंड से, जिस गांव से Parkash Singh Badal साहब की राजनीति की शुरुआत हुई थी, आगाज हुआ था, उसी गांव में उनका अंतिम संस्कार कल यानी गुरुवार को किया जाएगा। और छत्रपों की राजनीति को हमेशा बढ़ावा देने वाले, छत्रपों की बात करने वाले, फेडरल स्ट्रक्चर को मजबूती देने की बात करने वाले Parkash Singh Badal साहब हमेशा इस बात को लेकर चर्चा में रहते थे कि वो लगातार पंजाबी और पंजाबियों की बात करते थे, पंजाबियत की बात करते थे। वो किस तरीके से एक जन नेता के तौर पर उभरे, यहाँ तक कि वो केंद्र की राजनीति में भी कुछ समय तक रहे, कृषि मंत्री रहे, किसानों के मुद्दे को वो बारीकी से समझते थे, जानते थे। इसलिए वो लगातार Punjab की राजनीति में अगर वो बात कोई उठाते थे, अगर किसी विषय पर अगर विस्तार से वो चर्चा करते थे, तो हमेशा एक विषय किसानी का जरूर रहता था। वो किसानों की समस्याओं को समझते थे कि कृषि बदलती हुई टेक्नोलॉजी और समय के साथ कैसे एक चुनौती बनती जा रही है किसानों के लिए। तो फिलहाल ये लाइव तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, पूर्व CM Parkash Singh Badal साहब की अंतिम यात्रा। एक लंबा चौड़ा काफिला है। यहाँ तक कि थोड़ी देर पहले ऐसी स्थिति थी कि Chandigarh में जाम भी लग गया था। लेकिन एक चीज जो नोट करने वाली यहाँ पर यह भी है कि तमाम प्रदेशों के जो छत्रप हैं, जो बड़े नेता हैं, अपने अपने प्रदेश के सियासत के धुरंधर हैं, वो भी ज़रूर पहुंचे श्रद्धांजलि देने के लिए। वो जानते थे 1980, 1970 का वो क्या दौर रहा है, जब न केवल तमाम छत्रपों के सामने एक बड़ा चैलेंज था कि खुद को कैसे उभारें और कैसे आगे बढ़ाएं, और उस दौर में Parkash Singh Badal साहब इसी पहलू की बात करते थे, इसी मुद्दे की बात करते थे।